तो आज हम पढ़ने वाले हैं लाइन, लाइन सेग्मेंट और रे के बारे में किसे हम लाइन कहेंगे, किसको लाइन सेग्मेंट कहेंगे और किसको जो है रे कहेंगे तो सबसे पहले हम समझते हैं कि लाइन सेग्मेंट क्या होता है तो line segment के लिए हम क्या करेंगे हम दो points देते हैं point A and point B अब जो है हम point A को जो है B से join करते हैं तो इस तरह से हमारे पास क्या मिलता हमको यहाँ पे A, B जो है एक line segment मिलता है इसको हम कहते है line segment जो एक point से start होता है और दूसरे point पर आके खतम होगी that is called line segment और इसको हम represent करते हैं A, B बार से इसे जो है देखो यहाँ पे end point एक A है और B है दो end points है तो इसको हम A, B बार या B, A बार से भी इसको represent कर सकते हैं अब next हम आएंगे कि ray हम किसको गहेंगे अब हम वापस point लेंगे A and B A से हम चलना start करेंगे और B तक आके B पे आए अब B पे हमको रुकणा नहीं है B point से जो है हम इस A, B direction जो है आगे चलते जाएंगे तो अगर हम A, B direction में आगे चलते जा रहे हैं तो यानि कहीं पर हमको वाँपे end नहीं होना है तो इसको हम कैसे represent करेंगे B के बाद जो हम क्या करते हैं यहां पर एक arrow लगा देते हैं इससे क्या यहां पर क्या represent हो रहा है कि हमने जो है A से चलना start किया A, B direction में और फिर जो है आगे चलते ही गए कहीं पर जो है इसके बाद रुकना नहीं है तो यह जो A, B है जो है यह यहां पर A, B और इसके उपर क्या लगाते हैं arrow लगाते हैं यहां रे क्या होती है एक line का जो है एक ऐसा part जिसमें starting point होता है और एक ही starting point होता है लेकिन उसका कोई end point नहीं होता है वो एक direction में जो है आगे बढ़ती ही जाएगी और endlessly जो है बढ़ती जाएगी अब कभी भी जो है अगर हम यहां पर इस रे की बात करें तो हम इसको कहेंगे हमेशा A, B, R इसको हम B, A, R नहीं क्या सकते हैं क्यों? क्योंकि यहां पर यह रे जो है यह A से जो है B, A, B direction में आगे बढ़ रही है तो इसके लिए हमेशा इसको हम A, B कहेंगे अगर हमने इसको B, A, R, A से represent किया तो वो क्या हो जाएगा? रॉंग हो जाएगा क्यों? क्योंकि यह R, A, B से start होके A के direction में move नहीं कर रही है यह A से start होके B के direction में move कर रही है So this is A, B, R अब अगर जो है यह A, B जो यहाँ पे है यह जो है दोनों direction में जो है आगे move करें, right? हमार पास दो points है A and B और जो है यह जो line segment है यह line segment ने रहके यह A direction में भी आगे move कर रहा है और B की direction में भी आगे move कर रहा है यानि दोनों side जो है endlessly जो है move कर रहा है तो इस तरह से यहाँ पर जो AB हमको मिलेगा, this is called AB Line. तो यानि, Line क्या होती है? Line जो है, Line का कोई भी End Point या Starting Point नहीं होता है, और यह है, दोनों साइड जो है, Endlessly Move करती जाती है. अब इसको Represent कैसे करेंगे? इसको हमेरे Represent करते हैं AB Line से. अब AB Line को हम BA Line भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास कोई Starting Point या End Point नहीं है, तो AB Line बोले या BA Line बोले, वो इस Line को ही क्या करेगा? Represent करेगा. सिर्फ रे के केस में, हम जो है, जो हमारे Elphabets हैं, उनको जो है, उनका Order Change नहीं कर सकते हैं. वो जिस Direction में Move कर रही हमको उसी Direction में, उसी Order में जो है, रे का नाम लिखना है. तो यह हो गया Line Segment, रे और Line के बीच में Difference. Line Segment क्या है? Line Segment में दो End Points होते हैं, और इसकी जो Length है, वो Definite होती है. Right? उसके बाद रे, रे में जो है, एक End Point होता है, Third, हम बात करेंगे Line की. Line में जो है, कोई भी Startingや End Point नहीं होता है, और यह दो Direction में, जो है, Endlessly Move करती है. और इसकी भी Length क्या होती है, Definite नहीं होती है. तो यह हो गया Line, Line Segment और रे के बारे. अब जो है, हम Next जो पढ़ेंगे, अब हम देखते हैं, कि जो है, हमने Line, Line Segment और रे के Concept तो कितने अच्छे तरह से समझा है. तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ Questions के Answer देंगे. जो First Question हमारे पास है, वो है, What is this? हमको एक Figure दिया हुआ है, हमको बताना है, कि जो Figure है, किस चीज़ का है. Line है, Line Segment है या रे है. अब देखें, Figure में जो है, दोनों साइड क्या बनावा है? Arrow बनावा है. यानि, ये Line जो है, दो Direction में Endlessly Move कर रही है. So, this is a Line. तो इसका जो Correct Option है, That is Option A. Next हमारे पास है, Which Term Describe this Figure? अब देखें, ये जो Diagram है, इसमें ये क्या है? इसका एक Starting Point भी है और End Point भी है. तो ये क्या हो गई? ये हो गया है, एक Line Segment. Next हमारे पास क्योश्यन है, वो है, Which of these is a Line? हमको इन Diagram को देखें कर बताना है, कि इन में से Line कौन है? जो First-Wार Diagram है, उसका एक End Point है, एक Starting Point है, End Point है. So that's, ये क्या है, Line Segment है. इसमें क्या है? Starting Point है और दूसर डिरेक्शन, एक Direction में Move कर रहा है. तो ये Ray हो गई. यहाँ पे क्या है? Starting Point है और इस Direction में आगे Move कर रहा है. तो ये भी क्या हो गई? ये क्या हो गई? ये भी क्या है, एक line नहीं है तो इसका जो answer होगा, वो होगा none of these, क्योंकि जो है ये क्या है, इसका correct option होगा क्योंकि इन में से कोई भी line को represent नहीं कर रहा है, next हम बात करें इस figure की, यहाँ पे figure को देखके हमको बताना है क्या है, use a figure and write the name of ray, यहाँ पे इसनी भी ray form हो रही है, उनका नाम उनको बताना है, right, तो यहाँ पे देखिए next हमको इस figure में देखके बताना है कि इसमें ray कौन सी है, अब देखिए अगर हम AB की बात करें, तो AB क्या है दोनों साइड arrow है, यह क्या है एक line है उसी तरह से, यहाँ पे देखिए F के साथ में जो है, यह भी क्या है एक line है, कि दुनों साइड क्या है, arrow है अब यहाँ पे देखिए, CO CO में देखिए, सिर्फ यह इस direction में आगे बढ़ दी, एक ही side arrow है, तो that's why CO is a ray here अब हम बात करेंगे intersecting lines, कि intersecting lines कौन सी lines होती है अगर दो line जो है, एक दूसरे को किसी point पे cut करें, तो उनको हम कहते हैं, intersecting line जैसे कि यहाँ पे है, हमारे पास A, B and C, D दो lines है, यह दोनों की दोनों lines एक दूसरे को क्या करती है ओ point पे intersect कर रही है तो यह दोनों lines हो गई intersecting lines, इसी तरह से जो है, अगर हम दो lines इस तरह से ले जैसे यहाँ पे यह है, और यहाँ पे यह तो यहाँ देखिए, यह दोनों lines को जो है, अगर हम आगे, इसको मैं आगे extend करूँ और इस वारी को भी आगे extend करूँ, तो इनके extended portion एक दूसरे का करते हैं, यहाँ पे cut कर रहे हैं, तो इस type की lines को भी हम क्या कहेंगे, intersecting lines कहते हैं, तो intersecting lines वो lines हैं, जो एक दूसरे को किसी point पर करती हैं, cut करती हैं, तो यह हो गया intersecting lines, next हमारे पास है parallel lines, अब parallel lines से concept को हम इस तरह से समझेंगे, हमारे पास suppose, a, b, c, d, यहाँ पे a, b, c, d क्या है, एक table का top है, right, अब यहाँ पे देखिए, इसकी sides को में लेकि इस table top के a, b है, दूसरे side b, c है, c, d है, और a, d है, अब अगर हम यहाँ पे a, b और दूसरे की बात करें, a, b और a, d की बात करें, तो देखिए, a, b side और a, d, इस a, b को मैं as a line ले लू, और a, d को भी as a line ले लू, तो यह a, b और a, d जो है कैसी lines होंगी, intersecting line होंगी, और इनका point of intersection होगा, वो होगा a, right, अब अगर हम बात करें, a, b और c, d की, यह a, b एक line दोनों lines के बीच की जो distance है, वो कभी change नहीं होगी, right, क्योंकि, यहाँ पे देखिए, b, c की भी उतनी ही length होई, जितनी a, d की length होई, यानि a, b और c, d के बीच कहीं पे भी हम अगर line draw करें, perpendicular line draw करते हैं, तो वो line जो है, उसकी length हमेशा क्या हैगी, equal रही यानि यहाँ पे a, b और c, d line के बीच की जो distance है, वो बिल्कुल भी change नहीं हो रही है, तो इस type की lines को हम कहते हैं, parallel lines, जो क्या होती है, जिनके बीच की distance हमेशा क्या होती है, एक constant होती है, right, और इस type की lines, parallel lines जो होती है, वो एक दूसरे को कभी भी intersect नहीं करती है, क्योंकि देखें, यहाँ पे दो parallel lines अगर हम लें, अब देखें, इनके बीच की distance यहाँ पे लें, और एक यहाँ पे इनके बीच की distance लें, तो हर जगह, अगर हम इन दोनों lines को बहुत infinitely भी extend करेंगे, और तो वहाँ भी इनके बीची distance लेंगे, तो उनके बीची distance क्या रहेगी? सेम रही, तो यानि दो parallel lines जो है, एक दूसरे को भी जो है, intersect नहीं करती है अब हम next बात करेंगे, intersecting lines के बारे, right? Intersecting line, यानि दो line जो है, जब एक दूसरे कुछ angle form हो रहा है, right? अगर दो intersecting line इस तरह से form हो रही हो, कि उनके बीच का angle क्या हो, 90 degree हो, जैसा कि यहाँ पर हम देख सकते हैं suppose एक line हम इस तरह से लेंगे और एक line को इस तरह से लेंगे तो यहाँ पर दोनो lines के बीच में अगर angle क्या बन रहा है, 90 degree का बन्द है तो यहाँ भी 90 degree form होगा इस साइड भी 90 form होगा यहाँ पर भी 90 degree का form होगा और यहाँ भी 90 degree का angle form होगा तो इस case में इन दोनो lines को हम बोलते हैं, perpendicular lines जब दो line एक दूसरे को जो है perpendicularly intersect करती हैं, यानि 90 degree पर intersect करती हैं तो उनको हम कहते हैं, perpendicular lines अब next हम बाग करेंगे coincident line की coincident line मतलब अगर दो line इस तरह से देखी एक line यह है और exactly इसके उपर जो है, दूसरी line इस तरह से तो जब दो line क्या होती है कौन side होती है, तो उनको हम अब हम बाग करेंगे coincident lines की तो यहाँ पर देखें, एक line इस तरह से है और उसके just उपर उसको दूसरी line हमारे पास यहाँ पर है तो इस type की lines को हम बोलते हैं coincident lines और अगर हम बात करें, एक line हमने इस तरह से ली, और उसके साथ में 90 degree angle फॉर्म करते हैं, एक line इस तरह से ली तो यह क्या हो जाएगी, perpendicular lines